नमस्कार दोस्तों, बडिंग्स में आपका स्वागत है, होब करते कि आप से बहुत अच्छे होंगे, फिर से मैं एक लाइन वही दो रहा रहा हूँ, दो किताब मैंने आपको बता है कि जब आप computer science से बीटे करने जा रहे हैं, computer से है, IT से है, artificial intelligence से है, या कोई साब भी ब्रां और अपने आपको उसमें एक अच्छे प्लेस पे अच्छे मतलब इंट्रेस्ट डबलब करना चाहते है, तो मैं highly recommend करूंगा, फिर से वह दो किताब मैंने फिर से अपने पास रखा है, और मैं आपको दिखाऊंगा, you have to buy, ये पहला book, okay, and this is a second one, ये volume one and volume two, ये आपको पढ कि क्या बहिया बेवकुप जैसे बाते कर रहे हैं, बीटिक करने गया है, क्या हमको अब 12th की NCRT पढ़ा रहे हैं, मैं मान सकता हूं ये question आएगा, लेकिन आपको एक चीज जो बहुत simple आपको ये याद रखनी है, कि जब एक लड़का, एक बच्चा, एक बच्ची, कोई भ जाता है, तो सबसे पहला जो suggestion दिया जाता है, या तो जिनों निकाल लिया है उस exam को, या फिर जो teacher है, सबसे पहला और important सला जो होता है, वो यही होता है, कि NCRT 6-12 पढ़ जाओ, चाड़ जाओ, बस यही चीज होता है, line by line, in depth, चाड़ जाओ, ये पहला line होता है, तो हम उस principle को अपने computer science में use करने की courses कर रहे है, और जब मैंने उसको courses किया, तो, मतलब amazing है, मतलब amazing है, जब मैं किदनी बार भी इस book को पढ़ता हूँ, तो हर बार मुझे नए तरीके से सोचने को मिलता है, तो मैं इसलिए कह रहा हूँ, कि आपको line by line, first volume and second volume, 11th and 12th, क्योंकि हमारे पस तो 6 to 8 में कुछ है नहीं, 6 to 10 में कुछ computer science है नहीं, तो आपको यह पढ़ना की सुरुवात कर देनी चाहिए, क्योंकि यह आपको इतना जादा understanding देगा, कि आप सूच भी नहीं सकते है, line by line, google करो या कुछ भी करो, बट line by line, signing off.